हे एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। आज मैं आप लोगों के लिए लाल साग की हेल्दी रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस ज़रूर कर दें। लाल साग बनाने के लिए मैंने ताज़े एक बंच ये लाल साग लिया है। इसके हमें पत्ते अलग कर लेने हैं और डंठल को फेंक देना है। तो ये देखिए, मैंने डंठल को अलग कर लिया है और पत्ते को भी अलग कर लिया है। जो ख़राब पत्ते थे उसको मैंने निकाल लिया है और नरम नरम डंठल को मैंने साथ में इस्तेमाल करने के लिए रख लिया है। तो इसे टाइम नहीं लगता है फ्रेश करने में, तो ये इसमें कोई कीड़ा वगैरह भी ज़्यादा होता नहीं है, तो ये बहुत आसानी से हो जाता है। इसे दो से तीन पानी से धुल लेना है ताकि जो भी धूल मिट्टी हो वो साफ़ हो जाए। तो ये मैंने धुल लिया है। अब एक पैन गरम करने के लिए रख देंगे, जिसमें मैंने दो टेबलस्पून सरसों तेल डाला है। उसमें मैंने बारीक कटी हुई तीन से चार हरी मिर्च डाली है। फिर इसमें ऐड करेंगे एक मीडियम साइज़ के प्याज, जिसको मैंने बारीक कट कर लिए हैं। तो प्याज को मैंने ऐड किया है। आप चाहे तो प्याज को स्किप भी कर सकते हैं अगर आप प्याज खाना पसंद नहीं करते हैं तो। प्याज को हमें गोल्डन ब्राउन और सॉफ्ट होने तक पका लेना है। तो ये देखिए, प्याज का कलर चेंज होने लग गया है। एक से दो मिनट तक इसे और भून लेंगे ताकि प्याज और भी अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। प्याज को अच्छे से पकाने के बाद इसमें ऐड करेंगे धुली हुई ये लाल साग। तो ये मैंने धुल के रखा था, अब इसे हम ऐड कर देंगे पैन में। पैन को हम किसी लीड या ढक्कन से कवर करके दो से तीन मिनट तक साग को पका लेना है। दो से तीन मिनट बाद लीड हटा करके साग को टर्न कर लेंगे। तो देखिए, साग नीचे से काफ़ी हद तक पक चुका है और टर्न करने में भी आसानी होने लगती है, क्योंकि ज़्यादा अमाउंट में साग होता है तो आप उसे आराम से टर्न नहीं कर सकते हैं। थोड़ा ये गल जाने के बाद इसे टर्न करना आसान हो जाता है। फिर इसमें ऐड करेंगे स्वादानुसार नमक और तीन से चार मिनट तक हम इसे लगातार पकाएंगे। और इसे पकाना बहुत ही आसान है और बहुत ही हेल्दी होता है। अगर आपको विटामिन डी की कमी है या कैल्शियम की कमी है तो आप इसे ज़रूर अपने डाइट में शामिल करें, यानी कि वीक में एक से दो बार आप इसे ज़रूर शामिल करें। दो से तीन मिनट बाद आप देख रहे होंगे साग काफ़ी अच्छे से पक चुका है और इसे एक से दो मिनट तक और पका लेंगे। इसमें ना ही कोई मसाला मिलाना होता है, बहुत ही आसान होता है। सिर्फ नमक मिर्ची से आप इसे सिर्फ फ्राई कर ले, बहुत ही टेस्टी लगता है और उतना ही हेल्दी होता है। हमारी नानी दादी तो बहुत ही प्यार से इसे बनाती थी और हम लोग बहुत ही इंजॉय करते थे इसे। तो ये साग बन करके तैयार है। आप इसे गर्मा गर्म रोटी चावल के साथ सर्व करें। मुझे तो स्टीम राइस के साथ ये ये वाली साग बहुत ही पसंद है, तो मैं तो इसे गर्मा गर्म चावल के साथ खाने वाली हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस ज़रूर कर दें। इसी तरीके की खास रेसिपीज़ मैं आप लोगों के बीच लाती रहती हूँ। Thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ।